Hello everyone, welcome to the Legal Precept channel. मैं हूं महाश्वेता पटनायक। आज हम इंडियन पिनल कोड के सेक्शन 77 और 78 के ऊपर डिस्कस करेंगे। ये दो सेक्शंस चैप्टर 4 यानी GeneralExceptionsSec.77 के अंडर आता है। GeneralExceptionsSec.77 के ऊपर हम पिछले दो वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। उसके अलावा मिस्टेक ऑफ फैक्ट और मिस्टेक ऑफ लॉ के ऊपर हम पिछले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। आज हम सेक्शन 77 और 78 के ऊपर एलाबोरेटली डिस्कस करेंगे। इसे डिस्कस करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि हर वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।
सेक्शन 77 और 78 को हम बाद में डिस्कस करेंगे। पहले हमें समझना होगा कि जज कौन है। इंडियन पिनल कोड का सेक्शन 19 जज कौन है ये बताता है।
According to section 19, the word judge denotes not only every person who is officially designated as a judge, but also every person who is empowered by law to give in any legal proceeding, civil or criminal, a definitive judgment or a judgment which, if not appealed against, would be definitive, or a judgment which, if confirmed by some other authority, would be definitive, or who is one of a body of person which body a person is empowered by law to give such a judgment.
जो ऑफिशियली डेजिग्नेटेड एज ए जज हैं उन्हें तो जज माना जाएगा, उनके अलावा और भी लोगों को जज माना जाएगा।
जैसे कि कोई व्यक्ति को लॉ ने किसी भी लीगल प्रोसीडिंग में, चाहे वो सिविल हो या क्रिमिनल हो, डेफिनेटिव जजमेंट देने के लिए एम्पावर किया हो, जैसे कि कोई मजिस्ट्रेट हो सकते हैं या रेंट कंट्रोलर भी हो सकते हैं। डेफिनेटिव जजमेंट का मतलब क्या है? डेफिनेटिव जजमेंट यानी जब किसी केस का फाइनल जजमेंट यानी अंतिम निर्णय दे दिया जाता है जो कि दोनों पार्टी मानने के लिए बाउंड रहते हैं। जो व्यक्ति डेफिनेटिव जजमेंट देंगे उन्हें तो जज कहेंगे और किसे जज कहेंगे? ऐसा कोई जजमेंट दिया गया हो जिसके अगेंस्ट कोई अपील ना किया जाए, जिस वजह से वो डेफिनेटिव जजमेंट हो जाए, ऐसे जजमेंट जो देते हैं उन्हें भी जज कहेंगे। या कोई ऐसा जजमेंट जिसे हायर अथॉरिटी कंफर्म करने के बाद वो डेफिनेटिव जजमेंट हो जाएगा और जो व्यक्ति उस जजमेंट को देते हैं उन्हें जज माना जाएगा। जैसे कि सेशंस जज जब किसी को डेथ पेनल्टी देते हैं उसे हाई कोर्ट से कंफर्मेशन मिलने के बाद वो डेफिनेटिव जजमेंट हो जाएगा और जो व्यक्ति उस जजमेंट को देते हैं उन्हें जज कहा जाएगा। और किसे जज कहेंगे? A body of persons which body of persons is empowered by law to give such a judgment, जैसे कि सिंगल बेंच या डिवीजन बेंच या कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच, जिसे लॉ ने डेफिनेटिव जजमेंट देने के लिए एम्पावर किया हो। बेंच के हर इंडिविजुअल को जज कहेंगे, हालांकि उन्हें हम जस्टिस कहते हैं, लेकिन हर एक व्यक्ति को जज कहेंगे।
अब चलिए सेक्शन 77 और 78 के ऊपर डिस्कस करते हैं।
सेक्शन 77 और 78 में जज और उनके ऑर्डर को फॉलो करने वाले व्यक्तियों को प्रोटेक्शन मिलता है। जज या उनके ऑर्डर को एग्जीक्यूट करने वाले व्यक्तियों को प्रोटेक्शन क्यों मिलता है? ये दोनों सेक्शंस का ऑब्जेक्ट यानी मकसद क्या है? जुडिशियरी एक इंडिपेंडेंट बॉडी है। कोर्ट में सबूत पेश किए जाते हैं, गवाह गवाही देता है, फैक्ट सर्कमस्टांसेस और हर एविडेंस को कंसीडर करने के बाद अपने जुडिशियल एक्ट को एक्सरसाइज करके जज जजमेंट देते हैं। अगर कोर्ट में फैब्रिकेटेड एविडेंस दिया जाए, गवाह झूठे बयान देगा। कभी-कभी ऐसे सबूत पेश किए जाते हैं कि गलत चीज़ भी सही दिखती है। ऐसे केसेस में जज गलत फैसला सुना देते हैं, निर्दोष व्यक्ति को फांसी या उम्र कैद की सजा हो जाता है। ऐसे केस में भले ही जज ने गलत जजमेंट दे दिया या ऑर्डर पास कर दिया, लेकिन इसके लिए वो लायबल नहीं होंगे। सेक्शन 77 जजेस को प्रोटेक्शन देता है। प्रोटेक्शन देने का मकसद यही है कि जज जब भी फैसला सुनाए वातावरण भयमुक्त हो, ताकि वो अपने माइंड को फ्रीली अप्लाई कर सके। आखिर जज भी तो इंसान होते हैं, अगर वो भयमुक्त नहीं रहेंगे तो सही फैसला कैसे सुनाएंगे? हर केस में हमेशा फैसला एक के सपोर्ट में और दूसरे के खिलाफ ही होता है। किसी को लगेगा कि उसके साथ इनजस्टिस हुआ है। ऐसे सर्कमस्टांसेस में अग्रीड पार्टी रिव्यू, रिवीजन या अपील में जा सकता है। वो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तक भी जा सकता है, लेकिन जज के खिलाफ एक्शन नहीं ले सकता है। अब चलिए सेक्शन 77 को डिस्कस करते हैं। सेक्शन 77 का हेडिंग है एक्ट ऑफ जज when acting judicially. जज जब अपने एक्ट जुडिशियली करते हैं वो अपराध नहीं होता है। इस सेक्शन को हम दो पार्ट से अलग करके समझेंगे। फर्स्ट पार्ट है nothing is an offence which is done by a जज when acting judicially in the exercise of any power which is given to him by law. इसका मतलब जज अपने जुडिशियल पावर को एक्सरसाइज करके अगर कोई एक्ट करते हैं जो पावर लॉ ने ही उन्हें दिया है, तब उनके द्वारा जो एक्ट किया गया उसे अपराध नहीं माना जाएगा। इस सेक्शन का दूसरा पार्ट कहता है nothing is an offence which is done by a जज when acting judicially in the exercise of any power which in good faith he believes to be given to him by law. इसका मतलब जज अपने जुडिशियल पावर को एक्सरसाइज करके अगर कोई एक्ट गुड फेथ में करते हैं और वो मानते हैं कि वो एक्ट करने के लिए लॉ ने ही उन्हें पावर दिया है, तब उनके द्वारा किया गया एक्ट को अपराध नहीं माना जाएगा। सेक्शन 77 का फर्स्ट पार्ट कहता है जज जो एक्ट कर रहे हैं वो एक्ट करने के लिए लॉ ने ही उन्हें पावर दिया है, तो फिर जज के द्वारा किया गया जुडिशियल एक्ट अपराध होने का सवाल ही नहीं उठता है। लेकिन इस सेक्शन का सेकेंड पार्ट थोड़ा सा अलग है। यहाँ पर जज को क्लैरिफिकेशन देना होगा कि उन्होंने जो एक्ट किया वो गुड फेथ में किया और वो बिलीव कर रहे थे कि लॉ ने ही उन्हें वो एक्ट करने के लिए पावर दिया है, तब जाकर 77 का प्रोटेक्शन मिलेगा। सपोज कोई जज अपने ज्यूरिडिक्शन से बाहर जाकर कोई एक्ट करते हैं, वहाँ पर वो गुड फेथ में एक्ट किए हैं या नहीं वो कंसिडर किया जाएगा। अगर एक्ट गुड फेथ में नहीं होगा तो सेक्शन 77 का प्रोटेक्शन नहीं मिलेगा।
अगर कोई जज अपने पावर का गलत इस्तेमाल करके जानबूझ के करप्टली या मालिशियसली कोई रिपोर्ट बनाते हैं या वर्डिक्ट या डिसीजन देते हैं या कोई ट्रायल को कमिट करते हैं या किसी को रॉन्गफुल कन्फाइनमेंट करते हैं, तो जज को आईपीसी के सेक्शन 219 और 220 के तहत सजा मिलेगा। सेक्शन 219 कहता है कि अगर कोई पब्लिक सर्वेंट जुडिशियल प्रोसीडिंग के किसी भी स्टेज पर करप्टली या मैलिशियसली कोई रिपोर्ट बनाता है या ऑर्डर या वर्डिक्ट या डिसीजन देता है जो कि वो जानता है कि लॉ के अगेंस्ट है, फिर भी वो एक्ट करता है, तो उसे सात साल तक की सजा या फाइन या दोनों भी हो सकता है।
सेक्शन 220 कहता है कि कोई व्यक्ति जिसे कि लीगल अथॉरिटी मिला है किसी पर्सन को ट्रायल के लिए कमिट करना या कन्फाइन करना, जिसे ये पावर मिला है, वो करप्टली या मैलिशियसली किसी पर्सन को ट्रायल के लिए कमिट करता है या कन्फाइन करता है और उसे पता है कि वो जो कर रहा है वो लॉ के अगेंस्ट है, फिर भी वो जानबूझ के करता है, तो उसे सात साल तक की सजा या फाइन या दोनों भी हो सकता है।
सेक्शन 77 कहता है अगर कोई जज जुडिशियल एक्ट अपने ज्यूरिडिक्शन के अंदर रह के करते हैं तो एब्सोल्यूट एग्जेम्पशन मिलेगा। अगर वो अपने ज्यूरिडिक्शन से बाहर जाकर कोई एक्ट करेंगे तो ये देखा जाएगा कि गुड फेथ था या नहीं। अगर गुड फेथ था देन नो ऑफेंस, लेकिन अगर वो जुडिशियल एक्ट गुड फेथ में नहीं किए हैं तो एग्जेम्पशन नहीं मिलेगा।
एक केस था that is Anwar Hussain versus Ajay Kumar Mukherjee, ये 1965 का केस था। इसमें हेल्ड हुआ था कि सब डिविजनल मजिस्ट्रेट अपने एक्ट को बोनाफाइडली नहीं किए थे, इसलिए अपने रेकलेस और मालिशियस एक्ट के वजह से उन पर पाँच हज़ार रुपये इम्पोज किया गया था। और एक केस था that is Surendra Kumar Bhatia versus Kanhaiya Lal and others, ये 2009 का केस था। इस केस में हेल्ड हुआ था कि लैंड एक्विजिशन एक्ट के अंडर कलेक्टर अपने पावर को एक्सरसाइज करने को जुडिशियल एक्ट नहीं कहा जाएगा और उन्हें जज भी नहीं माना जाएगा। ये था सेक्शन 77। सेक्शन 78 को डिस्कस करने से पहले आपको एक बात कहना चाहती हूँ, जितना भी वीडियोस अपलोड करती हूँ वो थोड़ा बड़ा हो जाता है क्योंकि एक सेक्शन के साथ जुड़े अदर प्रोविजंस को भी डिस्कस करती हूँ। सिर्फ सेक्शन को डिस्कस करूँगी तो कम टाइम लगेगा, लेकिन ऐसे करने से पूरा कंसेप्ट क्लियर नहीं होता है। अलग प्रोविजंस के साथ एग्जाम्पल और केस लॉ देने से हमारा नॉलेज बढ़ता है। अगर आप ऐसा नहीं चाहते हैं तो अपने ओपिनियन कमेंट सेक्शन में दे दीजिएगा। अब चलिए सेक्शन 78 के ऊपर डिस्कस करते हैं।
सेक्शन 78 ये सेक्शन भी जुडिशियल एक्ट के ऊपर है। ये सेक्शन 77 का कोरिलेट सेक्शन है। इस सेक्शन का हेडिंग है act done pursuant to the judgment और ऑर्डर ऑफ कोर्ट, यानी अगर कोई एक्ट कोर्ट के जजमेंट या ऑर्डर के मुताबिक किया जाता है वो अपराध है या नहीं। सेक्शन 78 उन पर्सन्स के लिए है जो कोर्ट के जजमेंट या ऑर्डर को एग्जीक्यूट करते हैं। हम सेक्शन 78 को दो पार्ट से अलग करके समझेंगे। पहला पार्ट कहता है nothing which is done in pursuance of और which is warranted by the judgment और order of a court of justice if done whilst Such judgment or order remains in force is an offence. इसका मतलब अगर कोई एक्ट किसी कोर्ट के जजमेंट या ऑर्डर के अनुसरण में किया गया हो या कोर्ट ने आदेश दिया हो उस जजमेंट या ऑर्डर को करने के लिए, और वो जजमेंट या ऑर्डर फोर्स में होना चाहिए, यानी वो इफेक्टिव होना चाहिए। इसका मतलब उस जजमेंट या ऑर्डर कैंसिल या सेट असाइड नहीं होना चाहिए। इस जजमेंट या ऑर्डर को जो एग्जीक्यूट करता है, अगर वो एक्ट ऑफेंस भी होता है तो उसे ऑफेंस नहीं माना जाएगा।
जैसे कि हैंगमैन, जिसे हम जल्लाद कहते हैं, अगर वो किसी को फांसी देता है इसके लिए उसे सज़ा नहीं मिलेगा, क्योंकि ये कोर्ट के ऑर्डर को एग्जीक्यूट करता है, जो कि एक JUDICIAL ACTS है। सेक्शन 78 का सेकेंड पार्ट कहता है, notwithstanding the court may have had no jurisdiction to pass such judgment or order provided the person doing the act in good faith believes that the court had such jurisdiction.
इसका मतलब अगर कोर्ट ने कोई जजमेंट या ऑर्डर दिया जिसे देने का जुरिडिक्शन कोर्ट के पास नहीं था, लेकिन उस ऑर्डर को जो एग्जीक्यूट किया वो गुड फेथ में बिलीव कर रहा था कि कोर्ट के पास वो जजमेंट या ऑर्डर पास करने का जुरिडिक्शन था, तब जाकर उस व्यक्ति को इस सेक्शन के तहत प्रोटेक्शन मिलेगा। अगर एग्जीक्यूट करने वाला व्यक्ति को पता था कि वो जजमेंट या ऑर्डर पास करने का जुरिडिक्शन कोर्ट के पास नहीं है, तब उसे इस सेक्शन का प्रोटेक्शन नहीं मिलेगा। सपोज कोर्ट ने एक्स के नाम पे सर्च वारंट इशू किया जिसे वाई नामक पुलिस ऑफिसर एग्जीक्यूट करने के लिए जाता है और एक्स के घर जाकर वो सर्च करता है। बाद में पता चलता है कि कोर्ट ने जो सर्च वारंट इशू किया था वो गलत था। यहाँ पर वाई ने एक्स के घर जाकर जो एक्ट किया भले ही वो गलत था, लेकिन इसके लिए वाई लायबल नहीं होगा,
क्योंकि वाई ने गुड फेथ में कोर्ट के सर्च वारंट को सही मानकर अपना एक्ट किया था। अगर एक्स वाई के अगेंस्ट एक्शन लेता है तो वाई को सेक्शन 78 का प्रोटेक्शन मिलेगा।
सेक्शन 77 जजेस को प्रोटेक्ट करता है, जबकि सेक्शन 78 कोर्ट के मिनिस्ट्रियल स्टाफ्स को प्रोटेक्ट करता है। सेक्शन 77 को छोड़ के जुडिशियल ऑफिसर्स प्रोटेक्शन एक्ट 1850 जज, मजिस्ट्रेट, कलेक्टर या और कोई अदर पर्सन जो JUDICIAL ACTS करते हैं उनके अगेंस्ट सिविल सूट होने से प्रोटेक्ट करता है। जबकि जजेस प्रोटेक्शन एक्ट 1985 सिटिंग जज या कोई फॉर्मर जज के अगेंस्ट सिविल या क्रिमिनल एक्शन होने से प्रोटेक्ट करता है। 1991 में एक केस हुआ था, that is Delhi Judicial Service Association Tis Hazari Court versus State of Gujarat. इस केस में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने बहुत सारे गाइडलाइन दिए थे, जैसे कि जुडिशियल ऑफिसर को अरेस्ट करते वक्त हैंडकफ यूज़ नहीं किया जाए, कोई जुडिशियल ऑफिसर को अरेस्ट करने से पहले डिस्ट्रिक्ट जज का परमिशन लेना होगा और डिस्ट्रिक्ट जज इसे हाई कोर्ट को फॉरवर्ड करेंगे, हाई कोर्ट कंफर्मेशन देने के बाद जो कुछ हो सकता है। ऐसे बहुत सारे गाइडलाइन इस जजमेंट में दिया गया था। सब गाइडलाइन को तो हम डिस्कस नहीं कर सकते, लेकिन ये केस का नाम जरूर याद रखिएगा।
आज हमने जुडिशियल एक्ट के ऊपर डिस्कस किया। Sec.77 और 78 के अलावा अदर प्रोविजंस और कुछ इंपॉर्टेंट CASE LAWS के ऊपर भी डिस्कस किया। नेक्स्ट वीडियो में हम Sec. 80 और 81 के ऊपर डिस्कस करेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे please like and share this video and don't forget to subscribe this channel. Good bye friends.